चुनाव प्रचार में जुटे Dushyant Chautala आदमपुर पहुंचे, जहां उन्होंने एक तरफ अपने लिए वोटों की अपील की तो दूसरी ओर आदमपुर को अपना नौनिहाल बताते हुए कांग्रेस से सीधी टक्कर बताई। Khabrain Abhi Tak से Dushyant Chautala ने खास बातचीत की। Dushyant Chautala ने क्या कुछ कहा, आइए जानते हैं।
हिसार लोकसभा सीट से अगर बात करें आदमपुर विधानसभा क्षेत्र की तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। कहा जाता है कि भजनलाल परिवार का ये गढ़ है, लेकिन सेंध लगाने की तैयारी है Dushyant Chautala की, जो कि JJP के प्रत्याशी है। क्या वाकई में आप ये कर पाएंगे?
बिल्कुल, क्यों, मेरा भी इतना ही अधिकार है। गढ़ किसी का हो, अगर उनका घर है तो मेरा ननिहाल है। और मैं ये मानता हूँ कि मामे नाने सारे मिलकर इस बार इस गढ़ को पहले से भी ज़्यादा मजबूती से दुरुस्त कर कर और हमें जिताने का काम करेंगे।
क्या भाती वोट का भात भर पाएंगे?
वो तो देखते हैं, समय बताएगा। मगर मेरा ये मानना है, जैसे हमने काम करा है, जैसे हमने परिवर्तन लाने का काम किया, यहाँ सबसे ज़्यादा ढाणियों में बिजली पहुँचाई है, पानी के टैंकर, क्योंकि पानी की किल्लत सबसे ज़्यादा थी, इन तमाम चीज़ों को देखते हुए मैं ये मानता हूँ कि आदमपुर इस बार पहले से भी ज़्यादा उत्साह और खुशी के साथ वोटिंग करेगी।
लेकिन ये जो मुद्दे हैं वो आज भी उजागर हो रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि आज भी ये समस्या बनी हुई है। आपको अगर फिर से मौका दिया जाता है तो क्या पूरी तरह से खत्म हो जाएगी ये?
देखो, पूरी तरह से समस्या एक खत्म करोगे दूसरी पैदा होगी। मेरे एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का ये कर्तव्य बनता है कि वो उसके ऊपर काम करे, वो लोगों के मन को जोड़े और वो जुड़ाव जो है वो कहीं ना कहीं परिवर्तन में आए। आज बिल्कुल परिवर्तन की शुरुआत हुई है और उसको मजबूती से आगे लेके कैसे चलना है वो हमारा जिम्मेवारी है।
यहाँ से टक्कर आपकी बीजेपी से नहीं लग रही है, आपकी भव्य बिश्नोई से है, कांग्रेस से।
भारतीय भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी का आदमपुर में कोई जनाधार नहीं है। अगर उस चीज को देखें तो बिल्कुल आज कांग्रेस के सिटिंग एमएलए हैं, उनका ये गढ़ रहा है और यही लक्ष्य है कि कांग्रेस को इस बार यहाँ दुरुस्त कर कर हम आगे बढ़ें।
तो लीड किसकी, आपकी होगी आपकी बार ज्यादा?
मैं तो पूर्ण विश्वास रखता हूँ कि जितने वोटों से पिछली बार पीछे रहा था उतने वोटों से इस बार आदमपुर को जीतूंगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपने बातचीत की Khabrain Abhi Tak से। तो ये थे Dushyant Chautala जो लगातार प्रचार करने में जुटे हैं, आदमपुर में है। आदमपुर जैसे कि मैंने कहा कि बहुत महत्वपूर्ण है सियासत के लिए भी, और यहाँ हिसार से जो भी प्रत्याशी उनके लिए भी। अगर यहाँ से वाकई में Dushyant Chautala को लीड मिलती है तो इसमें कोई दो राय नहीं कि उनकी जीत आसान हो सकती है, लेकिन ये फैसला यहाँ की जनता को करना है। तेईस मई को रिजल्ट बताएंगे। कैमरामैन सियाराम के साथ मैं कमल कौशिक, Khabrain Abhi Tak.